C A Gaurav Sabharwal A team commerce academy Indore से, और आज की इस video के अंदर हम रिवर्स साइकोलॉजी का इस्तेमाल करने वाले हैं। सरकाजम से परिपूर्ण इस सीरीज की शुरुआत हम करेंगे छः ऐसी टिप्स जिसे फॉलो करके आप ACCA में पक्का फेल हो सकते हैं।
अच्छा।
ऐसी ही नकारात्मक, नकारात्मक मतलब नेगेटिव और रिवर्स साइकोलॉजी से भरपूर वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और video को लाइक करना मत भूलिएगा। Tip number one, last minute rush. देखें, आप लेक्चर्स को अटेंड करें या यूट्यूब पे आप फ्री वीडियोस देख रहे हैं, जो भी करें, बट फिर सेल्फ स्टडी ना करें। स्टडी किट और एग्जाम किट पढ़ करके किसी का भला हुआ है आज तक? और जैसी ही आपकी एग्जाम डेट करीब आए तब आप इन किताबों को उठाइएगा और आपका जो दिमाग है आपको रिवॉर्ड करेगा एग्जाम टाइम के पैनिक के साथ। अपनी मन की सुने। अगर आज आपका पढ़ने का मन है तो पढ़ लें, और अगर आज पढ़ने का मन नहीं है, कहीं घूमने जाने का मन है तो घूम लें। जब मन करे तभी आप पढ़ने के लिए बैठें। डिसिप्लिन तो बच्चों का खेल है, और शेर को भी कभी शिकार करने के लिए कोई मोटिवेट करने आता है।
अच्छा।
अपने हक के लिए लड़ें। मॉक टेस्ट क्यों देने हैं हमें? बारह साल से तो हम टेस्ट पे टेस्ट देते चले आ रहे हैं, अब क्यों दें मॉक टेस्ट? अब तो हमारी आज़ादी का समय है। अगर आपको कोई मॉक टेस्ट देने के लिए कहता है तो आप अवॉइड कर दें या फिर विद्रोह कर दें। बाकी स्टूडेंट्स के साथ खड़े हो जाएं और बोलें जब हमारी प्रिपरेशन ही नहीं है तो हम क्यों दें मॉक टेस्ट।
क्या ये ठीक है? नहीं। क्या ये दुरुस्त है? नहीं।
हम अब मॉक टेस्ट देंगे नहीं, हम लेंगे। हम लेंगे मॉक टेस्ट अपने टीचर्स का, ACCA इंस्टीट्यूट का और अपने पेरेंट्स का। टिप नंबर फोर, लचीला रखें अपने लक्ष्य को। लचीला मतलब फ्लेक्सिबल रखें। नहीं करना हमें रजिस्टर ACCA के अंदर तब तक नहीं करना जब तक हमारे अंतर्मन से आवाज़ नहीं आ जाती कि ठीक है अब रजिस्टर करना चाहिए, या फिर कोई मुहूर्त नहीं निकल जाता।
जल्दी किसको है?
ठीक है, कोई बात नहीं, एक पेपर देने में हमें एक साल लग जाएगा, बट हम एग्ज़ाम के लिए तभी बुकिंग करेंगे जब एक्चुअली में हमारा मन कहेगा।
अच्छा।
टिप नंबर पाँच, इग्नोर कर दें एग्जामिनर कमेंट्स को। क्यों हम दूसरों की गलतियों को उधार लें, क्यों हम उनसे सीखें, क्यों ना हम अपनी खुद की गलती करें। ठीक है, एक दो बार फेल हो जाएंगे, मगर जब फेल होते हैं तो ही तो स्ट्रांग बनते हैं।
गलती से मिस्टेक हो गया।
कोई भी गाइडेंस ना लो और बनो आत्मनिर्भर। और आखिरी पॉइंट, इल्ज़ाम यानी कि ब्लेम। ब्लेम करें आप इस कोर्स को कि शायद कोर्स ही हमारे लायक नहीं था, या फिर ब्लेम करें अपने टीचर को। अब भले ही आप किसी टीचर से फीस दे करके पढ़ रहे हैं, या फिर आप बड़ी मेहनत से डाले गए यूट्यूब के ऊपर फ्री वीडियोस को देख करके पढ़ रहे हैं, ब्लेम करें उन टीचर्स को कि भाई उन्होंने शायद ठीक से नहीं पढ़ा, या फिर ब्लेम कर दें अपने पेरेंट्स को, भाई जब आपको पता था मेरे पास नहीं होना है, जब आपको पता था कि कोर्स ठीक नहीं, तो आपने मुझे जाने क्यों दिया।
अच्छा।
एंड फाइनली अगर आपको पास होना है ना तो ये जो टिप्स दिए ना इसका ऑपोजिट करो, इसको फॉलो मत करना, ठीक है। जैसे कि लास्ट मिनट की पढ़ाई ना करें। जब आप लेक्चर्स अटेंड कर रहे हैं, भले कहीं कोचिंग जा करके या वीडियोस यूट्यूब पर देख करके, प्लीज़ अपनी पढ़ाई साथ साथ में करते चलें, क्वेश्चंस भी आप साथ साथ में सॉल्व करते चलें।
भाई दूसरी बात ये हो जाती है भी अपनी मन की ना करें, एक डिसिप्लिन रखें, डेली बेसिस पे कंसिस्टेंटली आप अपनी पढ़ाई को करते रहें। बीच में ऐसा एक भी दिन नहीं आना चाहिए जब आप पढ़ाई ना करें। तीसरी बात, आप किसी इंस्टीट्यूट पे जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं, आपको लगातार मॉक टेस्ट देने चाहिए अपनी नॉलेज को चेक करने के लिए। चौथी बात, आपका जो गोल है, आपका जो टारगेट है वो फिक्स्ड होना चाहिए। जैसे ही आप अपनी पढ़ाई की शुरुआत करते हैं आपको एग्जैक्टली पता होना चाहिए कि कौन सी कौन सी डेट्स को और कितने महीने में एग्जैक्टली आप अपने कोर्स को कंप्लीट करने वाले हैं। और यही हम करते हैं हमारी बैच के अंदर। किसी भी बैच के अंदर हम टारगेट डेट अनाउंस करते हैं या फिर एक ड्यूरेशन अनाउंस करते हैं जिसके अंदर जो भी पेपर्स आप पढ़ रहे हैं उसे आप क्लियर करने वाले हैं। और अगली बात बहुत ज़रूरी है कि जो लोग ऑलरेडी गलतियां कर चुके हैं और जिसे हाईलाइट कर चुके हैं एग्जामिनर्स जो पेपर चेक करते हैं, उन्हें पढ़ना और समझना ताकि वो गलतियां आप रिपीट ना करें। एंड फाइनली पॉइंट नंबर सिक्स, इल्ज़ाम नहीं लगाना हमें, हमें जिम्मेदारी उठानी है क्योंकि करियर हमारा है, करियर आपका है और आपके करियर की जिम्मेदारी आपके ऊपर होनी चाहिए, ना कि टीचर्स, पेरेंट्स या किसी और चीज़ पे। फाइनली मुझे ये ज़रूर बताइएगा कि ये रिवर्स साइकोलॉजी आपके साथ काम करी कि नहीं करी, सरकैज़म आपको पसंद आया कि नहीं आया। मुझे बताएं कमेंट सेक्शन के अंदर कि इस रिवर्स साइकोलॉजी का इस्तेमाल मैं और किस टॉपिक के ऊपर करूं, क्या चीज़ आप चाहते हैं मैं इस रिवर्स साइकोलॉजी सीरीज़ के अंदर कवर करूं। ये video, ये नया तरीका अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें इस चैनल को अगर अभी तक ना किया हो तो, और video को प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा। अभी के लिए इतना ही। मैं यानी कि सी ए Gaurav Sabharwal आपको मिलता हूँ अगली video में।